ये प्रक्रिया जो हमने अब शुरू की है जिसे हम शिवांग कह रहे हैं अंग मतलब हिस्सा यानि शिव का एक हिस्सा आप उनका एक हिस्सा हैं तो स्रिष्टी करता का एक हिस्सा होना ये रूपांतरन की यात्रा स्रिष्टी का एक हिस्सा होने से लेकर स्रिष्टी करता का एक हिस्सा होने तक की है ये ऐसी चीज है जो हम सभी में समाई हुई है ना सिर्फ इंसानों का बलकि हमारे आसपास जीवन के हर रूप का भी वही स लेकिन हमारे पास जो सबसे बड़ा अफसर है या जो सबसे बड़ी चुनाती है हमारे जीवन में जो सबसे बड़ी संभावना है वो यह है कि हमारे अंदर उसका अनुभव करने की शमता है हम उसे एक चेतन प्रक्रिया में बदल सकते हैं कोई भी दूसरा जीव ये नहीं कर सकता, कोई भी अन्य प्राणी, हालांकि वो भी उसी से बने, लेकिन वो कभी ये नहीं जान सकते, कि वो उससे बने, लेकिन अगर आप अपने दिल में भक्ती की अगनी प्रजवलित कर लें, तो आप यहां धर्ती के एक टुकडे की तरह न और भक्ती एक नए स्तर की समवेदन शीलता पैदा करें, मैं चाहता हूँ कि आप इस नए स्तर की समवेदन शीलता की संस्कृति लाएं, और भक्ती, सबसे खूबसूरत और आकर्शक चीज़ बन जानी चाहिए, ये हमेशा से रही है, इंसान का दिल इसी चीज़ की इछ़ रखता है, ये बिना किसी वज़े से प्रज्वलित रहना चाहता है, अगर ये बिना किसी वज़े से प्रज्वलित नहीं है, तो आप इसे hormones की मदद से प्रज्वलित करेंगे, अगर भक्ती नहीं है, तो आप किसी से लगाव रखने की बुरी तरह से कोशिशें करते रहेंगे अगर भक्ती है तो आप देखेंगे कि आप जो भी चाहते हैं वो आपके अंदर ही हो रहा है सबसे खुबसूरों चीज़ें आपके अंदर ही हो रही है आसपास किसी चीज़ को खोजने के लिए समय ही नहीं है क्योंकि आपके अंदर ही इतना कुछ हो रहा है यह अच्छा होगा, कि आप कुछ साल साधना करें, और वैसी भक्ती पैदा करें, जिसका मतलब है आपके अंदर पूरा संतुलन जब आप एक भक्त होते हैं, तो आप संपूर्ण संतुलन में होते हैं क्यूंकि भक्ती आप में वो आयाम पैदा करती है ये एक चरम प्रक्रिया लगती है भक्ती या भक्त एक चरम पंथी है जो किसी के खिलाफ नहीं है हमें ऐसे लोगों की जरूरत है फिलहाल हम ऐसे चरमपंथी तयार कर रहे हैं जो हमेशा किसी के खिलाफ होते हैं मैं चाहता हूँ कि आप बस कल्पना करें उग्रवादियों जैसे लोग जो इस धर्ती पर तबाही मचा रहे हैं लेकिन उनमें एक आयाम है जो बहुत मूलेवान है वो ये है कि वो उस चीज के लिए मरने के लिए तयार हैं जिसे वो कीमती मानते हैं ये एक माहान गुण है लेकिन वो किसी के खिलाफ हैं ये ही एक मात्र समस्या है मान लीजिये उनका कोई दुश्मन नहीं होता मान लीजिये आपका कोई दुश्मन ना हो और आप में दुश्मन बनाने की शम्ता भी ना हो, पर आप चरमपन्ती हों, तो आप एक शांधार तीवर इंसान होंगे है न? एक बहुत ही तीवर और शांधार जीवन होंगे आप. अगर आप बस इतना करें, कि अपने अंदर कोई दुश्मन न बनाए. अगर आप कोई दुश्मन नहीं बनाते, और आप एक चरमपन्ती हैं, तो ये जीने का जबरदस्त तरीका है, क्योंकि आप एक तीवर जीवन जीएंगे. पूरी तरह सितीवर, जब आप किसी चीज के खिलाफ नहीं होते और किसी चीज के साथ भी नहीं होते, बस एक चरमपन्ती, तो आप जीवन के जबरदस्त अंश होंगे.